नमस्ते बच्चों, आज मैं आप लोगों को क्लास सेवन वसंत का पाठ विप्लव गायन, इसका मैं एमसीक्यू पढ़ाने जा रही हूँ, क्योंकि बच्चों इस बार आप लोगों को एमसीक्यू भी एग्जाम में पूछे जाएंगे और इससे पहले क्लास सेवन वसंत के बहुत सारे मन, मतलब सारे चैप्टर का मैं एमसीक्यू पढ़ा चुकी हूँ। फुल एक्सप्लेनेशन, क्वेश्चन आंसर और हिंदी व्याकरण समरी बहुत ही आसान रूप में मैं पढ़ाई हूँ। तो उन सबको देखने के लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, या नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और बच्चों आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो अभी हम लोग विप्लव गायन का एमसीक्यू पढ़ेंगे। इसमें कुछ पैराग्राफ दिया गया है जिसका व्याख्या है, उसके बाद हम लोग पाठ शुरू, ये एमसीक्यू शुरू करेंगे। कवि नवागंतुकों से आह्वान करता है कि कुछ ऐसा करना चाहिए ताकि बदलाव निश्चित हो। जिस प्रकार जल की लहरें जल में कभी ठहराव नहीं आने देती, उसी प्रकार तुम्हें भी अपने कार्यों से पुराने रीति रिवाजों व गलत रूढ़ियों को त्याग कर नवनिर्माण की नींव रखनी चाहिए नींव रखनी चाहिए। कवि की इच्छा है कि उसकी वाणी में मधुर संगीत की बजाय क्रांति और संघर्ष के गीत गूंजे। भले ही उंगलियां ऐंठ कर घायल हो जाए, मिजाजें टूट जाए, लेकिन नवनिर्माण की ओर अग्रसर होना चाहिए। तो अब देखिए इसमें कितने एमसीक्यू बनेंगे। पहला प्रश्न है, कवि अपनी कविता के माध्यम से किसका आह्वान कर रहा है? क नवयुवकों से, ख देशवासियों से, ग स्त्रियों से, घ सभी लोगों से। तो कवि अपनी कविता के माध्यम से किनका आह्वान कर रहा है? इसका उत्तर है क नवयुवकों से। दूसरा प्रश्न है, कवि देशवासियों को कैसी तान सुनाना चाहता है? क पुरानी रूढ़ियों को तोड़ने की, ख परिवर्तन और नवनिर्माण की, ग बदलाव की, घ दिए गए सभी। तो कवि देशवासियों को कैसी तान सुनाना चाहता है? तो इसमें क ख ग में जो बातें कही गई है वे सारे बातें सत्य है, यानी पुरानी रूढ़ियों को तोड़ने की जरूरत है, परिवर्तन और नवनिर्माण की जरूरत है और बदलाव की जरूरत है। तो घ उत्तर सही होगा। और तीसरा है, वीणा बजाते समय उंगलियों में क्या पहनना पहना जाता है? क बटन, ख मिजरावें, ग ढक्कन, घ धातु का एक ढांचा। तो वीणा बजाते समय उंगलियों में क्या पहना जाता है? इसका उत्तर है ख मिजरावें। और चौथा प्रश्न है, वह अपने स्वर में कठोरता क्यों लाता है? क ताकि लोगों को नवीनता की ओर अग्रसर कर सके, ख वाहवाही पाने के लिए, ग देशवासियों को झंझोड़ कर जगाना चाहता है, घ इनमें से कोई नहीं। तो वह अपने स्वर में कठोरता क्यों लाता है? इसका उत्तर है क ताकि लोगों को नवीनता की ओर अग्रसर कर सकें।
और पांचवा प्रश्न है, वह क्या जड़ से समाप्त करना चाहता है? क पाश्चात्य का प्रभाव, ख नई विचारधारा, ग रूढ़ियों व पुरानी रीति रिवाज, घ लोगों की मनः स्थिति। तो वह क्या जड़ से समाप्त करना चाहता है? इसका उत्तर है ग रूढ़ियों, रूढ़ियां एवं रूढ़ियां व पुराने रीति रिवाज। और दूसरे पैराग्राफ में यह दिया गया है कि कंठ रुका है महानाश का मारक गीत रुद्ध होता है, आग लगेगी क्षण में हतल में अब क्षुब्ध युद्ध होता है। झार और झंखार दग्ध है इस ज्वलंत गायन के स्वर से, रुद्ध गीत की क्रुद्ध तान है निकली तेरे अंतर तर से। तो इसका देखिए नीचे इसमें एमसीक्यू बनेंगे, इसमें व्याख्या है। कवि का मानना है कि वह अत्यंत आवेश से विनाशक गीत गाना चाहता है, क्योंकि वह जानना, जानता है कि विध्वंस की नींव पर ही नवनिर्माण संभव है। उसके कंठ से अधिक उत्तेजना के कारण विनाशकारी गीत के स्वर निकल नहीं पाते। वह जानता है कि इस गीत के स्वरों से ही सारी कांटेदार झाड़ियां अर्थात जीर्ण शीर्ण विचारधाराएं और रूढ़िवादी विचार जलकर खाक हो जाएंगे। इसी से समाज नवीन राहों की ओर अग्रसर होगा। तो इसमें देखिए बच्चों कितने एमसीक्यू बनेंगे। पहला है, कवि विनाश के गीत क्यों गाना चाहता है? क क्योंकि वह प्राचीनता से तंग आ गया है। ख क्योंकि विध्वंस पर ही नवनिर्माण होता है। ग क्योंकि कोमल राग उसे अच्छे नहीं लगते। घ क्योंकि वह अपना प्रभुत्व जगाना चाहता है। तो कवि विनाश के गीत क्यों गाना चाहता है? इसका उत्तर है ख क्योंकि विध्वंस पर ही नवनिर्माण होता है। दूसरा प्रश्न है, उसका गला क्यों अवरुद्ध है? क क्योंकि कवि आवेश में भरकर गीत गाता है। ख जोर से गाता है। ग गाते गाते उसकी आवाज रुक जाती है। घ दिए गए सभी। तो उसका गला अवरुद्ध क्यों है? इसका उत्तर है क्योंकि कवि आवेश में भरकर गीत गाता है। और तीसरा प्रश्न है, कवि के कंठ से निकले गीत का क्या प्रभाव पड़ेगा? क उसका प्रभाव जम जाएगा। ख लोग उसके गुण गाएंगे। ग जीर्ण शीर्ण विचारधारा और रूढ़िवादी विचारों का नाश हो जाएगा। घ वह लोगों का मार्गदर्शन करेगा। तो कवि के कंठ से निकले गीत का क्या प्रभाव पड़ेगा? इसका उत्तर है ग जीर्ण शीर्ण विचारधाराओं और रूढ़िवादी विचारों का नाश हो जाएगा। और चौथा प्रश्न है, कांटेदार झाड़ियां किसकी प्रतीक है? क पुरानी व जीर्ण शीर्ण विचारधाराओं की, ख नवनिर्माण की, ग अत्यधिक कार्य की, घ पुराने मार्ग की। तो कांटेदार झाड़ियां किसकी प्रतीक है? इसका उत्तर है क पुरानी व जीर्ण शीर्ण विचारधाराओं की। पांचवा प्रश्न है, आप अपने समाज में क्या परिवर्तन चाहते हैं? क, भ्रष्टाचार समाप्त हो, ख, लोग रूढ़िवादी विचारधाराएं त्याग दें, धाराएं त्याग दें, ग, धार्मिक सद्भावना हो, घ, दिए गए सभी। तो आप अपने समाज में क्या परिवर्तन चाहते हैं? तो हम लोग परि यही परिवर्तन चाहते हैं कि भ्रष्टाचार समाप्त हो जाए, लोग रूढ़िवादी विचारधाराएं त्याग दें और ग, धार्मिक सद्भावना है। तो दिए गए सभी सत्य है। पांचवा उत्तर है। अब देखिए तीसरा पैराग्राफ में है कि कन कन में है व्याप्त वही स्वर, रोम रोम गाता है वह ध्वनि, वही तान गाती रहती है कालकूट फन की चिंता मनी। आज देख आया हूँ जीवन के सब राज समझ आया हूँ, भ्रू विलास में महानाश के पोषक सूत्र परख आया हूँ। तो इसका मतलब यह है कि इस काव्यांश में कवि यह विश्वास प्रकट करता है कि विनाशकारी गीत का प्रभाव दूर दूर तक होगा और प्रत्येक व्यक्ति के रोम रोम में इसकी तान समा जाएगी। जिस प्रकार शेषनाग अपनी मणि की चिंता करता है, उसी प्रकार यह गीत हर हृदय में गूंजेगा, अर्थात प्रत्येक मनुष्य नवनिर्माण हेतु चिंतन करेगा। कवि समाज को बदलने वाली परिस्थितियों की भली भांति जानकारी प्राप्त कर चुका है और भविष्यवाणी करता है कि आंख की भ्रुकुटी के इशारे से ही महानाश जाग उठेगा। उसके बाद क्या होगा, देश का नवनिर्माण संभव होगा, क्योंकि पुराने लोग गले सड़े खंडहरों को समाप्त करके ही भव्य भवनों का निर्माण किया जा सकता है। तो इसमें देखिए कितने बहुविकल्पी प्रश्न बनेंगे। कवि के गीत का क्या प्रभाव पड़ेगा, इसका उत्तर है ख, इसका प्रभाव दूर दूर तक होगा। और दूसरा है, इस काव्यांश में कवि का कौन सा विश्वास प्रकट होता है, इसका उत्तर है क, शेषनाग जैसे अपने मणि की चिंता करता है, वैसे ही हर व्यक्ति को हृदय में यह गीत गूंजेगा अब नवनिर्माण की चिंता करेगा। और तीसरा प्रश्न है, समाज में बदलाव किस प्रकार आएगा, उत्तर है ख, कवि की भ्रिकुटी के इशारे से। और चौथा प्रश्न है, भविष्य के बारे में कवि क्या कल्पना करता है, इसका उत्तर है ग, पुराने सरे गले खंडहरों को समाप्त करके ही भव्य भवनों का निर्माण होगा। और पांचवा प्रश्न है, यह गीत कै, यह कैसा गीत है, तो इसका उत्तर है ख, ओजस्वी गीत है। तो इसी के साथ बच्चों पाठ की समाप्ति होती है। आशा है आप लोगों को सारा पाठ अच्छी तरह समझ में आ गया होगा और एग्जाम के लिए अच्छी तरह तैयार कर लीजिएगा। और बच्चों आप मेरे चैनल devz nagri को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन बटन है उसे क्लिक कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा कि आपको यह पाठ कैसा लगा। नए पाठ के साथ फिर मैं मिलूंगी बच्चों। धन्यवाद।